हाय फ्रेंड्स, मैं हूं उपेंद्र कुमार पांडे। आप देख रहे हैं PANDIT UPENDRA STUDY CLASSES में। गाइस में जैसा कि आप लोग को आज हम बात करने वाले हैं metrology and measuring instrument के चैप्टर सेकंड के कुछ टॉपिक के बारे में। जैसा कि आप लोग को नेक्स्ट क्लासेस मैंने कुछ टॉपिक के बारे में बात किया था, आज का टॉपिक होने वाला है Dial gauge क्या होता है और Dial gauge का कार्य सिद्धांत यानी वर्किंग क्या होता है, इन सारे टॉपिक के बारे में पूर्ण रूप से डिस्कशन करने वाले हैं। तो यहाँ पे वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो लास्ट तक देखना है तभी आप लोग को समझ में आएगा। चलिए हम बात करें, जैसा कि आप लोग को कई सारे स्टूडेंट मैकेनिकल सिक्स सेमेस्टर और मैकेनिकल फिफ्थ सेमेस्टर की नोट्स लेने की बात कर रहे थे, तो यहाँ पे आप लोग को सिक्स सेमेस्टर का सिक्स सेमेस्टर का जैसे कि मैंने बताया था एक सब्जेक्ट का पेमेंट कितना है आपको ओनली फोर्टी फाइव रुपीज़ है, और वहीं पे टोटल सब्जेक्ट लेते हैं तो वन सेवेंटी नाइन में आप लोग को चार सब्जेक्ट का पीडीएफ और साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी प्रोवाइड किया जाएगा वन मंथ पहले एग्जाम के बेस पे। चलिए हम बात करें फिफ्थ सेमेस्टर का, तो जिन स्टूडेंट का फिफ्थ सेमेस्टर में किसी भी सब्जेक्ट की बैक लगी है मैकेनिकल, मैकेनिकल फिफ्थ सेमेस्टर में, तो वो सारे नोट्स आप लोग को अवेलेबल है, वो भी जितने भी पेमेंट है आप लोग को सेम रेट है यानी फोर्टी फाइव रुपीज़ है। आप अपना लोग जो भी स्टूडेंट पीडीएफ लेना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है स्क्रीन बॉक्स में, स्क्रीन पे आप लोग कॉन्टैक्ट करिए और अपना पेमेंट कटाइए और पेमेंट कराने के बाद अपनी पीडीएफ ले लीजिए, जिससे कि आपकी बेहतर से बेहतर तैयारी हो सकती है। चलिए बात करें, जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं Dial gauge क्या होता है। अब Dial gauge को देखेंगे, Dial gauge को डेफिनेशन के माध्यम से देखेंगे। डेफिनेशन हमारा क्या कहता है कि यह Dial gauge सूचक कहलाता है, इसका उपयोग समानता क्षणों तथा छिद्रों की संकेंद्रता सतहों को चपटापन की जांच करने में किया जाता है। मीन्स कहने का मतलब हुआ कि Dial gauge तो हमारा टाइप विभिन्न टाइप के होते हैं। अब Dial gauge क्या होता है, ज़्यादा यूजेस करने वाला टाइप यूज़ किया जाता है। तो किसी होल को जो उसका कहने का मतलब उसका प्रेशर है कितने, कहने का मतलब कोई भी दूसरा पार्ट ले लिया गया, उसे दूसरे पार्ट को टाइट किया गया है, तो कितने प्रेशर पर उसको टाइट किया गया है, इनको मापने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, तो Dial gauge का प्रयोग किया जाता है। अधिकतर यूजेस इसी बेसिस पे किया जाता है। कहने का मतलब है किसी छिद्रों या क्षणों की प्रेशर को नापने के लिए Dial gauge का प्रयोग करते हैं, यानी प्रेशर या संकेंद्रता जिसे बोलते हैं, उनको मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, Dial gauge का प्रयोग करते हैं। Dial gauge के द्वारा हम जितना भी प्रेशर उसका रहता है, जितने टाइटिंग तक उतना उसका उस पार्ट को टाइट किया जा किया गया रहता है, Dial gauge के द्वारा हम उसको असामानता रूप से माप सकते हैं। चलिए बात करें, जैसा कि आप लोग को इसका कार्य सिद्धांत क्या होता है, Dial gauge का कार्य सिद्धांत, तो आप लोग को जैसा कि मैंने बताया था Dial gauge आपका कुछ इस प्रकार से होता है। यहाँ पे जैसा कि आप स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं आपका, तो ये आपका Dial gauge हो गया। अब Dial gauge आपका किस प्रकार से कारखंड को लगाया जाता है, तो यहाँ पे आप जैसे जो रॉड दिख रहा है, यानी रॉड दिख रहा है आपको, जिसे हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं यहाँ पे एक रूप से हम बोलते हैं प्लंजर, जिसे बोलते हैं हम क्या बोलते हैं प्लंजर। प्लंजर में क्या किया जाता है, उस छिद्र को फंसाया जाता है और फंसाने के बाद क्या किया जाता है, मूविंग करा जाता है, मतलब घुमाया जाता है। और घुमाने के बाद क्या करता है, जब ये जिस जिस प्रकार से जितने तेज से घुमाते हैं ये आपका किस में रहता है, जीरो पॉइंट पे रहता है, यानी जीरो पॉइंट पे रहता है। और जितने प्रेशर पे हम क्या करते हैं, जितनी मूविंग यानी कहते हैं मतलब है उस कार्यखंड को घुमाते हैं, घुमाने के बाद जो इसका एरो रहता है आपका कुछ जिस जितने टाइट तक हमारा जाता, जितना टाइट किया रहेगा है उतनी उसी बेसिस पर जाकर वो फिट हो जाएगा। और फिट होने के बाद हम क्या करते हैं, इसके एडजस्टर के द्वारा हम क्या करते हैं, उसको टाइट कर देते हैं। और टाइट होने के बाद उसका जो मेजरमेंट होता है उसको आसानी से हम नोट कर लेते हैं। जैसा कि आप लोग को ये देख पा रहे हैं यहाँ पे गोल गोल टाइप में आपका ये स्केल है। स्केल के जरिए हम क्या करते हैं, जितनी वैल्यू होती है वो आसानी से मापते हैं, कहने का मतलब। और ये मैट्रिक डायल, मैट्रिक डायल भी ये आपका छोटा टाइप्स का होता है, यानी कहने का मतलब आपको यहाँ पे दिखाया नहीं गया है, छोटा टाइप में दिखाया गया है। मैट्रिक डायल्स क्या करता है, उसके जो वैल्यू होती है, यानी कहने का मतलब ये तो आपका एम एम में हो गया, मतलब कुछ वैल्यू एम एम में हो गया। और एम एम के दर्शाने के बाद जो उसका एम एम से लेकर ले, मतलब कहने का मतलब है आपका सेंटीमीटर या फिर एम एम में, जैसे कि जिस प्रकार से हमारी वैल्यू होती है उसको क्या करता है हमारा मैट्रिक्स डायल के अंतर्गत देखते हैं। चलिए बात करें जैसा कि आप लोग को इसका कार्य सिद्धांत के बारे में, तो कार्य सिद्धांत हमारा क्या कहता है यहाँ पे स्क्रीन के माध्यम से देखेंगे। इसमें रैक एंड पिनियन तथा गियर की सहायता से उच्च आवर्धन प्राप्त किया जाता है। मीन्स कहने का मतलब है कि जो इसका रैक एंड पिनियन होता है और गियर होता है, गियर जिस प्रकार से हमारी चूड़ी होती है, चूड़ी की सहायता से इसको क्या किया जाता है, टाइट करने के बाद हम इसका मेजरमेंट जो भी वैल्यू होती है उसके एकत्रित यानी प्राप्त कर लेते हैं। आगे वहीं पे बात किया जाए, यह संयुक्त गियर सिद्धांत पर कार्य करता है। जो आपका ये Dial gauge हो गया, Dial gauge का जो आंतरिक पार्ट होता है वो किसके सिद्धांत पर करता है, तो आप लोग जैसे कि संयुक्त गियर, संयुक्त गियर हमारा क्या होता है, एक दूसरे से जो गियर होते हैं आपस में मिले होते हैं और आपस में मिलकर वो गियर आपस में चलते हैं। तो जैसा कि आप लोग को Dial gauge का जो प्रोसेस होता है वो किस प्रकार से होता है, आपका संयुक्त गियर से होता है। चलिए बात करें आगे, हमारा टॉपिक कहता है इसमें एक प्लंजर पर बने रैक संपर्क पिनियन जीवन होता है। मीन्स कहने का मतलब है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमारा गियर होता है, जो इसका प्लंजर होता है, प्लंजर के जरिए हम क्या करते हैं, एक गियर को लगा देते हैं। और गियर को लगाने के बाद, या ऐसा कि आप लोग को यहाँ पे स्क्रीन के माध्यम से देख पा रहे हैं, ये आपका क्या हो गया, आपका प्लंजर हो गया। और प्लंजर के बीचों बीच में हम क्या करते हैं, एक गियर लगा दिया गया। और गियर को लगाने के बाद आगे हमारा टॉपिक कहता है कि प्लंजर की गति, गति स्प्रिंग द्वारा ऊपर नीचे सीमित रहती है और प्लंजर की रैखिक गति उस पर बने रैक के माध्यम से पिनियन जीएन को परिभाषित होती है और पिनियन जीवन के स्पिंडल पर एक बड़ा गियर जी टू लगा होता है। मीन्स कहने का मतलब हुआ कि जब हम क्या करते हैं, प्लंजर को यानी जो प्लांजर को कारखंड लगाते हैं और कारखंड को लगाने के बाद जो हमारा Dial gauge होता है उसको मूविंग करते हैं, मतलब घुमाते हैं। तो घुमाने के बाद हमारा जो जीवन गियर होता है वो क्या करता है, घूमने लगता है। और घूमने की वजह से जो हमारा जी टू होता है वो दांते बने रहते हैं, मतलब कहने का मतलब आपका गियर कुछ इस टाइप का होते हैं यहाँ पे, जैसा कि आप लोग को ये गोल टाइप का हो गया और इसमें विभिन्न प्रकार के इस प्रकार से ऐसे दांते बने होते हैं। दांतों से दांतों से क्या करता है आपका दू, जो दूसरा गियर होता है आपस में मिस रहता है, मतलब मिला रहता है। और मिले होने के बाद क्या करता है, जब हम प्लांजर को घुमाते हैं, प्लांजर घूमता है तो हमारा गियर जीवन घूमता है और जीवन घूमने की वजह से हमारा जी टू घूमता है। और जी टू जब हमारा क्या करता है जी थ्री को घुमाता है तो हमारा जो ये रॉड लगा होता है, कहने का मतलब है जो हमारा मुख्य सूचक लगा होता है वो जाकर पैमाने पर एकत्रित होता है। मीन्स कहने का मतलब है जितने प्रेशर तक, जितने प्रेशर पे मान लीजिए जब हमारा क्या होता है जो मुख्य पैमाना है वो हमारा जीरो से स्टार्टिंग है। किसने से स्टार्टिंग है, ये जीरो से स्टार्टिंग है। और यहाँ पे आपका कुछ बीस पॉइंट आ रहा है, कितना आ रहा है, बीस पॉइंट आ रहा है। तो सबसे पहले हम जब क्या करते हैं कारखंड पर लगाते हैं, जो हमारा प्लंजर लगाते हैं, लगाने के बाद जो हमारा मुख्य सूचक होता है वो जीरो पर स्टार्टिंग होता है, जीरो से रहता है। जब हम उसको थोड़ा सा मूव कराते हैं, मतलब घुमाते हैं, तो जो हमारा मुख्य पैमाना आता है जितने प्रेशर तक जितना वो हमारा टाइट रहता है उसी पे जाकर हमारा वो जो मुख्य पैमाना होता है ऊपर लाके स्टॉप हो जाता है। और स्टॉप होने के बाद जो हमारा यहाँ पे एडजस्टर होता है, एडजस्टर की सहायता से हम क्या करते हैं, टाइट कर देते हैं। और टाइट होने के बाद हम क्या करते हैं, उसके जो मेजरमेंट की वैल्यू होती है वो एकत्रित कर लेते हैं। और जैसा कि आप लोग को यहाँ पे कई सारे गियर दिखाए गए हैं, G one, G three, G four, G five, G six तक, तो ये आपके टाइप्स के आधारित पर होता है। तो जैसा कि आप लोग को जो मुख्य Dial gauge होता है वो Dial gauge आपका दो ही गियर पर डिपेंड रहता है। जैसा कि आप लोग को प्लंजर से एक गियर जुड़ा होता है और एक गियर जोड़ने के बाद हम क्या करते हैं, जो हमारा मुख्य पैमाना होता है उससे जुड़ा होता है। और जुड़े जब हम क्या करते हैं प्लंजर को घुमाते हैं, प्लंजर घुमाने के बाद हमारा जीवन गियर घूमता है और जीवन गियर घूमने की वजह से हमारा जी टू गियर घूम जाता है और जिससे हमारा मुख्य पैमाना को ऐड कर लेता है, मीन्स कहने का मतलब है नोट कर लिया जाता है। चलिए आगे बात किया जाए, वैसा कि आप लोग को कई सारे यहाँ पे गियर दिखाए गए हैं, तो आगे हमारा क्या कहता है, तथा बड़ा गियर जी टू से दूसरे पिनियन जी थ्री जिस पर सूचक लगा होता है और लगा होता है और ये मिलान करता है और जो पिनियन जीवन की गति का आवर्धन करता है, इसे वृत्ताकार आंशिक मुख्य पैमाने पर पढ़ा जा सकता है। और एक अन्य gear G four pinion G three के स्पिंडल पर जुड़ा रहता है और जो अन्य सिरे गियर जी फाइव पर लगा स्पिंडल स्प्रिंग के यंत्र की बैलेंस त्रुटि को कम करता है और इस गियर जी सिक्स जी थ्री का मिलान करता है और गियर जी सिक्स पर अन्य सूचक जिसे चक्कर काउंटर करते हैं लगा रहता है। मीन्स कहने का मतलब हुआ कि यहाँ पे आप लोग को जैसे कि क्या बताया गया आपका, पहले हम क्या करते हैं प्लांजर को कार्यखंड पर लगाते हैं और प्लांजर को लगाने के बाद हम क्या करते हैं मूव करते हैं, मतलब घुमाते हैं। तो जी वन हमारा घूमता है और जी वन घूमने की वजह से हमारा क्या करता है जी थ्री घूमता है। और जी थ्री जब हमारा घूमेगा तो क्या करता है जी फाइव यानी जी फोर क्या कर देगा जी फाइव को घुमाएगा। और जी फाइव घुमाने की वजह से हमारा क्या होता है इसमें तो त्रुटि उत्पन्न की जाएगी, मतलब जो भी इसका त्रुटि रहेगा वो तो मेजरमेंट किया जाएगा। और जैसा कि आप लोग को एक पॉइंट और आता है, क्या आता है, जैसे कि आप लोग का यहाँ पे समथिंग में वैल्यू आई टू पॉइंट लगभग फाइव, तो ये आपका जो टू पॉइंट टू एम एम दिखा रहा है वो किस में दिखाएगा, आपके जो बड़े वाले पैमाने होगा इसमें दिखाएगा। और जो छोटा जीरो पॉइंट समथिंग में जीरो पॉइंट फाइव लेकर जीरो पॉइंट टू कुछ कर लेकर कर वो किस में दिखाएगा, आपका जो जी सिक्स वाला गियर होता है उसमें जो पैमाना बना होता है, जो उसका मुख्य पैमाना है, उनके आधारित पर हम क्या करते हैं उसको ऐड किया जाता है। आई होप गाइस यहाँ पे आप को मुख्य सूचक के बारे में पूर्ण रूप से समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की बात किया जाए, Dial gauge का अनुप्रयोग, यानी कहने का मतलब है Dial gauge का यूजेस क्या करते हैं, इनके बारे में देखेंगे। तो हमारा टॉपिक क्या कहता है कि Dial gauge का यूजेस निम्नलिखित प्रकार से करते हैं। तो पहला हमारा कहता है कार्यखंड की जांच करना। किसी भी कार्यखंड को क्या करता है मेजरमेंट, यानी मेजरमेंट की सहायता से उसे जांच किया जाता है कि हमारा जो कार्यखंड है कितने टार्क तक हमारा ज-, मतलब ऐड किया गया है और साथ में कितना टाइट किया गया है, इनको जांच करने के लिए हम Dial gauge का यूज करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक की बात किया जाए समानता की जांच करने के लिए उसी प्रकार का। नेक्स्ट गोलाई जांचने के लिए कोई भी कारखंड ले लिया गया उसकी गोलाई को जांचने के लिए भी हम Dial gauge का यूज करते हैं। और संकेंद्रता को जांच करने के लिए भी हम Dial gauge का प्रयोग करते हैं। आई होप गाइस यहाँ पे आप लोग को Dial gauge के बारे में पूर्ण रूप से बताया गया। आई होप कि आप लोग को सारा टॉपिक पूर्ण रूप से समझ में आया होगा। तो बस गाइस आज के इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।